बड़ी खबर आ रही है, लुधियाना को, Court Blast पर बड़ा खुलासा हुआ है कि ब्लास्ट के पीछे खालिस्तान का हाथ है। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है, आरोपी गगनदीप की पहचान के बाद यह खुलासा हुआ है और धमाके के पीछे Pakistan का हाथ है। सूत्र ये भी बता रहे हैं कि धमाके के समय गगनदीप को फोन पर लगातार निर्देश मिल रहे थे, इंस्ट्रक्शंस मिल रहे थे और Pakistan और खालिस्तानी कनेक्शन अब इसमें साफ तौर पर सामने आ रहा है। कल यह धमाका हुआ था कोर्ट, कोर्ट के अंदर, आपको चार तस्वीरें दिखा रहे हैं। अब इसमें आतंकी कनेक्शन सामने आ गया है, पाकिस्तानी साजिश की बात सामने आ रही है। एक टैटू के जरिए आरोपी की पहचान की गई। विशाल इंग्लिश मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं ज्यादा अपडेट के साथ। विशाल, और क्या कुछ खुलासे हुए हैं? बड़ी बातें सामने आ रही है इसमें कि पाकिस्तानी कनेक्शन भी है, इंस्ट्रक्शंस लगातार मिल रहे थे और खालिस्तान का हाथ है इस हमले के पीछे।
देखिए अभिलाषा, खालिस्तान टेरर, खालिस्तान का हाथ होने की आशंका जतलाई जा रही है और वहीं पर अब से थोड़ी देर बाद ही Punjab के डीजीपी सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद खुलासा कर सकते हैं कि किन किन एजेंसियों का इसमें हाथ था, क्योंकि जो गगनदीप है, गगनदीप के घर पर जो खन्ना में उसका घर है ललहेड़ी रोड पर, तो वहां पर रात भर पुलिस का सर्च अभियान चला है, डॉग स्क्वाड की मदद ली गई है और उसका लैपटॉप, टेली जो मोबाइल है और कुछ जरूरी कागजात पुलिस ने अपने कब्जे में लिए हैं और वहीं पर उसके भाई को भी हिरासत में लिया गया है और उसके पारिवारिक लोगों से पुलिस ने रात भर पूछताछ भी की है, क्योंकि आज उसकी डेड बॉडी की शिनाख्त होनी है और क्योंकि उसका पोस्टमार्टम डॉक्टरों के एक पैनल द्वारा कर लिया गया है, तो उस संस्कार के बाद जो सुरक्षा एजेंसियां आगे बढ़ेंगी।
हम्म
लेकिन जो गगन का अतीत है वो, जो अतीत है वो संदिग्ध है और जिस तरह से वो जेल में रहकर आया है, जेल में किन लोगों के साथ उठता बैठता था, रात भर इंटेलिजेंस एजेंसियां जेल में भी पूछताछ करती दिखाई दी हैं और चंडीगढ़, मोहाली और Punjab के अलग अलग हिस्सों में रेड्स भी की जाती रही हैं। और गगन क्योंकि ड्रग्स का डीलर बन चुका था और ड्रग्स को वो दिल्ली से लाकर Punjab में और दूसरे लोगों के पास बेचता तक था और एसटीएफ ने उसको इसी मामले में दबोचा भी था, जिसमें उसको दो साल की कैद हुई थी और अब वो छूटने के बाद सितंबर में ही वापस आया था। और आज जिस तरह से रात भर एनआईए की टीम लगातार ही कोऑपरेट कर रही है, क्योंकि जो ब्रेकअप किया गया है, जो सारे मामले को ब्रेक किया है, वो Punjab के काउंटर इंटेलिजेंस ने, ओकू ने किया है और ओकू के अधिकारी रात भर Punjab के अलग अलग स्थानों पर रेड करते हुए दिखाई भी दिए।
जी
और जो हमारे सोर्सेस बता रहे हैं कि इसका पाकिस्तानी कनेक्शन भी है और खालिस्तानी कनेक्शन भी है। हो सकता है कि इसके सारा मॉड्यूल के पीछे आईएसआई का भी हाथ हो सकता है, लेकिन फिलहाल जो Punjab के डीजीपी सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय इसका खुलासा कर सकते हैं कि ये ड्रग डीलर किस तरह से बना और इसके कहां-कहां से लिंक थे। और वहीं पर दिल्ली में भी जो आला अधिकारियों की, जो इंटेलिजेंस अधिकारियों और जो फोर्सेस के अधिकारियों की भी एक काफ़ी लंबी चौड़ी बैठक हुई बताई जा रही है और इस मामले को काफ़ी गंभीरता से दिल्ली केंद्र सरकार भी और Punjab सरकार भी ले रही है और इसीलिए बड़ा ही सोच समझकर हर एक कदम उठाया जा रहा है।
जी बिल्कुल विशाल, और चुनाव नज़दीक हैं तो जाहिर तौर पर ये हादसा जो है, ये हमला, इसे बहुत ही गंभीरता से ले रही है सरकार। ये भी समझना चाहेंगे आपसे कि क्या अब जो खालिस्तानी कनेक्शन की बात सामने आ रही है कि बब्बर खालसा का इसमें हाथ हो सकता है, किस तरीके से ये एक्टिव हो रहा है Punjab में, ये भी सरकार के लिए बेहद अहम होगा कि अब इसमें कैसे जांच को आगे बढ़ाई जाए और सख्ती की जाए।
देखिए, अभी तक जो हमारे पास पुख्ता जानकारी है कि किसी भी तरह से जो बब्बर खालसा की बात अभी नहीं आई है, लेकिन दबी जबान से ये कहा जा रहा है कि बेशक इसमें जो हमारे सोर्सेज भी बता रहे हैं कि इसमें हाई एक्सप्लोजिव आरडीएक्स का इस्तेमाल किया गया है और आरडीएक्स इसके पास कहां से आया, एक किलो के करीब बताया जा रहा है कि आरडीएक्स का इस्तेमाल किया गया है।
हम्म
आरडीएक्स कहां से आया, क्योंकि आरडीएक्स देश में नहीं बनता और आरडीएक्स की स्मगलिंग हमेशा से ही Pakistan बॉर्डर के थ्रू होती आई है और Punjab का 500 किलोमीटर का जो बॉर्डर है, आए दिन क्योंकि 14 तारीख को ही इंटेलिजेंस एजेंसियों ने इनपुट दे दिया था कि Pakistan के रास्ते से ड्रोन के माध्यम से हथियार और आरडीएक्स भेजा जा रहा है। किन लोगों के पास ये आरडीएक्स यहाँ पे पहुंचा, कंसाइनमेंट आरडीएक्स की कहाँ से चली और इसके पास कहाँ से आया, ये अभी जो सुरक्षा एजेंसियां हैं इसकी जांच करने में लगी हुई हैं।
बिल्कुल विशाल, ये भी समझना चाहेंगे कि ये कहा जा रहा है कि ऑनलाइन आ, सारी आ, जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आ, आरोपी को दिए जा रहे थे, गगनदीप को दिए जा रहे थे, तो क्या ये माना जाए कि अब इसमें Pakistan का हाथ साफ तौर पे सामने आ रहा है? आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा उसमें Pakistan से जुड़ी जुड़ा हुआ बड़ा खुलासा हो सकता है?
अभिलाषा, इसीलिए मैंने आपको बताया था ना कि स्पॉट के ऊपर वहाँ पर एक डोंगल मिलता है, उसके घर से एक लैपटॉप मिलता है, कुछ मोबाइल फ़ोन मिलते हैं और उनको रात से ही जो एक्सपर्ट हैं वो लगे हुए हैं खंगालने में कि जो इंटरनेट के थ्रू कॉल्स हुई वो कहाँ कहाँ पर इसने कॉल्स की और जो विदेश में, चाहे वो Pakistan में चाहे यूरोप में, उसका कौन सा आका बैठा हुआ है जिसके निर्देश के ऊपर ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट लुधियाना में आरडीएक्स लेके जाके वहाँ पर उसको असेंबल कर रहा था। तो इतने में ये धमाका हो गया जैसा कि सोर्सेज बता रहे हैं, लेकिन बड़ा खुलासा Punjab के डीजीपी थोड़ी देर बाद ही करेंगे।
बिल्कुल, और जो पाक हैंडलर जो कि लगातार जुड़ा हुआ था गगनदीप से, इंस्ट्रक्शन दे रहा था, अब क्या उसकी धरपकड़ के लिए भी कोशिश होगी? किस तरीके से अब जांच आगे बढ़ेगी? एनआईए की नजर खास तौर पर उस पाक हैंडलर पर होगी?
देखिए जो हम देखिए जो हमारे सोर्सेज है वो ये भी बता रहे हैं कि हैंडलर की भी पहचान कर ली गई है कि कौन वो हैंडलर है जहां पर इंस्ट्रक्शन पास की जा रही थी और Punjab में कुछ लोगों को हिरासत में भी रात से लिया गया है। उनसे लगातार ही इंटेरोगेशन सेंटर्स में, Punjab के अलग अलग इंटेरोगेशन सेंटर में, चाहे वो लुधियाना हो, खन्ना हो, जहाँ फिर मोहाली हो, वहाँ पर लगातार ही पूछताछ चल रही है और पूछताछ के बाद सुरक्षा एजेंसियों के पास अहम सुराग भी लगे हैं।
जी बिल्कुल, और लगातार हम आपके पास लौटते रहेंगे विशाल इस पर ताज़ा अपडेट के लिए। फिलहाल शुक्रिया आपका, और खास तौर पे नजर रहेगी साढ़े बारह बजे की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर कि Punjab पुलिस और क्या खुलासे इस मामले से जुड़ी हुई करती है।